नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे कोरोना वैक्सीन के दूसरे डोज के बारे में। पूरे देश में बढ़ते संक्रमण के बीच में अब पूरे देश में वैक्सीनेशन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। ऐसे में अब 18 साल से ऊपर के लोगों को वैक्सीन लगाई जा रही है। इससे पहले देश में 45 साल से ऊपर के लोगों को वैक्सीन लगाई गई और 45 साल के साथ ही 45 साल के उम्र में जो ज़्यादा बीमार लोग थे उन्हें वैक्सीन लगाई गई। उसके साथ ही 60 साल के लोगों को भी वैक्सीनेशन की प्रक्रिया में शामिल कर लिया गया है। कई ऐसे लोग हैं जो वैक्सीन की पहली डोज लेने के बाद दूसरी डोज नहीं ले पाए हैं। ऐसे में उन लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है जिन्हें पहली डोज के बाद दूसरी डोज नहीं लगी है। ऐसे लोगों के लिए एक अच्छी खबर है, किसी कारण से कोरोना वैक्सीन की दूसरी डोज वक्त पर नहीं ले पाए तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। एक्सपर्ट की माने तो 10 हफ्ते बाद ही दूसरी डोज ले सकते हैं। देश के अभी कोविशील्ड और कोवैक्सीन ही लगाए जा रहे हैं, यानी कि दो ऐसी वैक्सीन है जो देश में लगाई जा रही है। नियम यह भी है कि जिस वैक्सीन की पहली डोज ली गई है उसी की दूसरी डोज भी लेनी है। एक्सपर्ट का मानना है कि अगर आपने इन दोनों वैक्सीनों में से कोई भी वैक्सीन लगवाई है तो चार से छः हफ्ते से ज़्यादा समय हो गया है, लेकिन दूसरी डोज नहीं ले पाए हैं तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। पहली वैक्सीन लेने के छः हफ्ते के बाद दूसरी डोज नहीं ले पाए तो भी आपको अब एक बार ही वैक्सीन लगानी है। ऐसा नहीं कि तय समय पर वैक्सीन नहीं लिया तो एक बार फिर से आपको दोनों वैक्सीन लगानी होगी। जो लोग दूसरी वैक्सीन यानी कि दूसरी डोज वक्त पर नहीं ले पाए हैं उन्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। पहली डोज के छः हफ्ते के बाद यानी कि आठ से दस हफ्ते में भी आप दूसरी डोज लगा सकते हैं और यह उतना ही कारगर होगा। किसी को भी देर होने पर फिर से दो बार वैक्सीन नहीं लगवानी चाहिए। पुणे स्थित भारतीय वैज्ञानिक शिक्षा एवं शोध संस्थान आई I S E R की डॉक्टर विनीता बल कहती है कि वैक्सीन की पहली डोज लेते ही कोरोना वायरस के साथ इम्यूनिटी तैयार होने लगती है, जो दूसरी डोज लेने में देरी होने के कारण खत्म नहीं हो जाती। सिर्फ होता यह है कि आप जब तक दूसरी डोज नहीं लेते हैं तब तक आप में भरपूर मात्रा में इम्यूनिटी पैदा नहीं हो पाती है, इसलिए दूसरी डोज लेने ही चाहिए। दूसरी डोज से पहली डोज की क्वालिटी और क्वांटिटी बढ़ जाती है। पहली डोज का असर तो शरीर में बना रहता है, लेकिन उसकी उम्र आधी हो जाती है। वैक्सीन से जो एंटीबॉडी तैयार होता है वह मूलतः प्रोटीन होता है जो वक्त के साथ साथ घटने रहता है। भले इसका इस्तेमाल हो या नहीं हो, पहली डोज से जो इम्यूनिटी पैदा हुई है वो संभवतः चार से पाँच महीने घटती शुरू हो जाती है। कोविशील्ड वैक्सीन की दो डोजों के बीच का अंतर चार से बढ़ाकर अब बारह हफ्ते कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि कोविशील्ड पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर का ट्रायल हुआ है और बारह हफ्ते बाद दूसरे डोज लेने पर भी यह पूरी तरह से कारगर साबित हुआ है। जहां तक बात भारतीय कोरोना टीका कोवैक्सीन की है तो इसे 28 दिन के बाद दूसरी डोज लगा लेनी चाहिए। सैद्धांतिक तौर पर पहली डोज का असर पाँचवें हफ्ते तक बना रहता है। चूँकि इसे लेकर हमारे पास कोई डेटा नहीं है, इसलिए कुछ भी दावे के साथ नहीं कहा जा सकता। लेकिन कुछ डॉक्टरों के अनुसार वैक्सीन चाहे कोई भी हो, ज़्यादातर मामलों में थोड़ा लंबा गैप रखना बेहतर होता है। उन्होंने कहा कि जहां तक बात कोवैक्सीन की है तो अब तक के आकलन कहते हैं कि कम से कम चार से छः हफ़्ते का गैप रहना चाहिए, लेकिन ज़्यादा गैप होने से वैक्सीन ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। कुछ भी हो, इतना तो ज़रूर है कि देर होने के बाद भी दूसरी डोज ज़रूर लेनी चाहिए। यूके में कोविशील्ड की दो डोज के बीच में 12 हफ़्ते का अंतर रखने की सिफारिश की गई है, जबकि कनाडा में 16 हफ़्ते का वक्त तय किया गया है। इसलिए अगर पहली डोज लेने के बाद अगर आपको दूसरी डोज मिलने में देरी हो रही है तो घबराने की बात नहीं है। आपको जब जिस सेंटर पर दूसरी डोज की तारीख मिलती है, आप आराम से जाएँ और वैक्सीन लगवाएँ, यह आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो ये थी वैक्सीन को लेकर जानकारी। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे इन खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।